इस रोमांचक कहानी की शुरुआत होती है डैनियल नाम के एक रिपोर्टर को दिखाते हुए, जिसके पास लुइस नाम का एक अजीब तरीके का आदमी आकर उससे इंटरव्यू लेने के लिए कह रहा था। लुइस का कहना था कि वो एक वैम्पायर है और वो अपनी सारी चीजें बताना चाहता है। हालांकि डैनियल जो रिपोर्टर है वो लुइस की किसी भी बातों पर भरोसा ही नहीं करता। उसे लग रहा था कि लुइस कोई मजाक कर रहा है। तब जाकर लुइस ने डैनियल को कमरे की लाइट्स ऑन करने के लिए कहा। डैनियल जैसे ही स्विच ऑन करने जाता है, लुइस जो डैनियल से काफी दूर खड़ा था वो बहुत ही ज्यादा स्पीड से उस जगह पर आ जाता है और डैनियल के स्विच ऑन करने से पहले लुइस ही उसे ऑन कर देता है। डैनियल लुइस की इतनी ज्यादा स्पीड देखकर बहुत ही चौंक गया था और अब जाकर शायद उसे यकीन होने लगा होता है कि शायद लुइस एक वैम्पायर है। लुइस अब अपनी कहानी बताने लगता है जिसमें कि वो 200 साल पहले एक नॉर्मल इंसान था। लुइस तो बाकी लोगों के साथ फेरी टेल नाम के एक गांव में रहा करता था, लेकिन लुइस को बीच में बहुत ही ज्यादा नशे करने की लत लग चुकी थी, क्योंकि एक अनजान बीमारी के कारण लुइस की वाइफ और उसके पेट में मौजूद बच्चा दोनों ही मारे जा चुके थे। इन सारी चीजों से लुइस बहुत ही ज्यादा अकेला हो गया और ड्रिंक्स पीने लगा। लुइस को तो अब जिंदा रहने का कोई मतलब ही नहीं समझ रहा था। उसने तो कई बार सुसाइड करने की कोशिश भी की होती है। अब एक दिन लुइस एक आदमी के साथ सट्टेबाजी का खेल खेल रहा था। लुइस ने तो नशे में आकर अपने सारे पैसे इस बाजी पर लगा दिए थे, पर शायद लुइस की नसीब अच्छी होती है कि उसने वो राउंड जीत लिया। लुइस के कार्ड्स इतने परफेक्ट थे कि सामने वाला आदमी सोच रहा था कि शायद लुइस ने कोई चीटिंग की है, इसीलिए वो लुइस को मारने के लिए उसके ऊपर अपनी बंदूक तान देता है। लेकिन लुइस तो उस आदमी की धमकियों से डरता नहीं। लुइस ने तो अपना छाती खोल दिया था कि वो उसे गोली मारे और वो मर जाए, क्योंकि अपनी फैमिली के जाने के बाद लुइस को अब जिंदा ही नहीं रहना था। ये सारी चीजें बार में मौजूद एक काले कोट वाला आदमी देख रहा होता है। अब थोड़ी देर बाद लुइस जब नशे में पूरा धुत होकर बाहर आया, तभी उसे एक आदमी चाकू दिखाते हुए पकड़ लेता है और लुइस से सारे पैसे मांगता है। उसने तो लुइस के गले पर चाकू रख दिया था, पर तभी अगले ही मोमेंट में उस बुरे आदमी को किसी ने पकड़ा और पीछे खींचकर फेंक दिया। हमें यहाँ पर वही काले कोट वाला आदमी दिखाया जाता है जो कि बार में लुइस पर नजर रख रहा था। उस आदमी का नाम लेस्टिड होता है, लेकिन डरा देने वाली बात ये थी कि वो एक वैम्पायर था। लेस्टिड ने तो लुइस को पकड़ लिया और उसे अपने साथ लेकर जाने लगा। लेस्टिड को भी पता चलता है कि लुइस के मन में अब जीने की कोई होप नहीं बची है, इसीलिए लेस्टिड लुइस का अपने फायदे के लिए यूज कर सकता है। कुछ घंटों बाद जब लुइस को होश आई तब लेस्टिड उससे कह रहा था कि मुझे पता है कि तुम्हारे पास जीने के लिए कोई होप नहीं बची है, पर अब मैं तुम्हें दो चॉइसेस देता हूँ, या तो मैं तुम्हें जान से मार दूं या फिर अपने जैसा बना दूं जिससे कि तुम्हें कभी कुछ होगा ही नहीं।
यानी कि तुम्हें कोई बीमारी नहीं होगी और तुम कई सालों तक ज़िंदा रहोगे। लुइस ने इन सारी चीज़ों पर बहुत ज़्यादा सोचा। हालाँकि मरने का प्लान अब उसके दिमाग से निकल चुका होता है। इसीलिए अब लुइस ने लेस्टिड के ऑफ़र को एक्सेप्ट करके उसी के जैसा बनने का डिसीज़न लिया। लेस्टिड भी इस बात से थोड़ा खुश हो जाता है और अब उसने लुइस के गले पर काट लिया था, जिससे कि लुइस एकदम छोर पर होता है जीने और मरने के। लेस्टिड ने एक बार फिर से पूछा कि तुम मरना चाहते हो या फिर हमारे जैसा बनना चाहते हो? लुइस कहता है कि मैं तुम्हारे जैसा बनना चाहता हूँ। तभी लेस्टिड ने अपना थोड़ा सा हाथ काटा और अपना खून लुइस को पिला दिया। कुछ ही देर के अंदर ही अंदर वैम्पायर का ब्लड लुइस के बॉडी में चला जाता है, जिससे कि लुइस एकदम तड़पने लगा था और उसके बॉडी में जरा जरा चेंजेस हो रहे थे। कुछ देर बाद दिखाया गया कि लुइस एकदम परफेक्ट हो चुका है, लेकिन वो अब लेस्टिड की तरह एक खतरनाक वैम्पायर में कन्वर्ट हो चुका था। लेस्टिड लुइस को वैम्पायर्स प्रजाति के सारे रूल्स एंड रेगुलेशन समझा रहा था। लुइस को पता चलता है कि वो एक वैम्पायर बनने के बाद धूप में बाहर नहीं निकल सकता, क्योंकि जरा सी भी रोशनी अगर वैम्पायर के बॉडी पर लगी तब वो पूरी जल जाते। इसीलिए दिन के समय लेस्टिड लुइस को एक ताबूत के पास लाता है, जहाँ दिन भर वो उसके अंदर ही सोते रहेंगे। और फिर रात होने के बाद सभी वैम्पायर्स बाहर निकलते थे अपने शिकार पर। यानी कि लुइस को स्ट्रॉन्ग रहने के लिए इंसानों को मारकर उनका खून पीना होगा। लुइस अब इसी तरीके से लेस्टिड के साथ मिलकर रात को निकल जाता था इंसानों का खून पीने के लिए। लेकिन धीरे धीरे लुइस को समझ में आने लगा था कि वो इस तरीके से मासूम लोगों की जान नहीं ले सकता। उसे बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता था कि वो लोगों को मारे और उनका खून पिए। लुइस को एक समय के बाद पता चल गया था कि उसने वेम्पायर बन के कितनी बड़ी गलती कर दी। पर अब शायद सिचुएशन को ठीक करने के लिए काफ़ी ज़्यादा देर हो चुकी होती है। अब एक दिन लेस्टिड और लुइस एक बहुत ही बड़ी पार्टी के अंदर आते हैं। जिसमें कि लुइस की नज़र एक लेडी पर पड़ी जिसके पास दो कुत्ते होते हैं। दरअसल बात ये थी कि लुइस अगर खून नहीं पिएगा तो उसमें कमज़ोरी आना स्टार्ट हो जाएगी। इसीलिए अब उसने डिसीज़न लिया कि वो इस लेडी को दूर लेके जाकर इसका खून पिएगा। लुइस उस लेडी को लेकर जंगल की तरफ़ आ तो जाता है, लेकिन वो जैसे ही उस लेडी का खून पीने गया तब लुइस ने अपने आप को रोक लिया, क्योंकि वो नहीं चाहता था मासूम लोगों की जान लेना। लुइस ने तो भूख के मारे उस लेडी के कुत्ते का खून पीने लगा। ये भयानक चीज़ें देखकर वो लेडी तो ज़ोर ज़ोर से चिल्लाने लग जाती है। लुइस उस लेडी को शांत करा रहा था, पर तभी ये आवाज़ लेस्टिड सुन लेता है जो किसी दूसरे आदमी का खून पी रहा था। लेस्टिड तुरंत ही आकर एकदम बेरहमी तरीके से उस बूढ़ी औरत का सर तोड़ देता है, जिससे कि वो औरत तुरंत ही मर चुकी थी। लुइस को बहुत ही बुरा लग रहा था कि लेस्टिड इस तरीके से किसी को कैसे मार सकता है, इसीलिए अब बहुत ही ज़्यादा गुस्सा होकर लुइस लेस्टिड को मारने लगा था। बट लेस्टिड कहता है कि हम वैम्पायर्स चाहे एक दूसरे से कितना भी लड़ें, लेकिन हम लोग इतनी जल्दी मरने नहीं वाले, तो तुम्हारे गुस्से का कुछ भी फ़ायदा नहीं है। जिसके बाद लेस्टेड तुरंत ही वहाँ से चला जाता है। इन सारी चीज़ों के बाद लुइस ने डिसीज़न लिया कि वो किसी भी इंसान का खून पिएगा नहीं। वो तो सिर्फ़ अपना पेट भरने के लिए जानवरों और पशु पक्षियों का खून पिया करता था।
लेकिन इन सारी चीजों से लुइस के अंदर कमजोरी आने लगी, बट वो किसी भी तरीके से मैनेज कर रहा था। लेस्टेड जिस महल में रहा करता था उसके बहुत सारे गुलाम भी हुआ करते थे, लेकिन एक दिन उन सभी गुलामों को तालाब के पास कई सारी लाशें मिलती हैं और इन लोगों को तो लेस्टेड ने ही मार कर फेंका था। जब ये बात लेस्टेड के गुलामों को पता चली तब वो काफी ज्यादा हक्का बक्का हो जाते हैं और अब वो सब एकदम गुस्से में होकर लेस्टेड की महल की तरफ चलने लगे थे। लुइस जो महल में बैठा होता है वो पहले से काफी कमजोर हो चुका था। तभी उनके रूम में लेस्टेड की एक मेड आती है। लुइस को तो खून की जरूरत थी और वो सब्र बिल्कुल भी नहीं कर पा रहा था, इसीलिए अब लुइस ने तुरंत ही उस मेड के हाथ पर काट लिया और उसका खून पीने लगा। लुइस ने तो तुरंत ही उस मेड को जान से मार दिया और अब लुइस उसकी डेड बॉडी को बाहर लेकर आ जाता है जहां पर लेस्टेड के सारे गुलाम मौजूद थे। लुइस ने तो उन सभी लोगों से कहा कि तुम्हारा मालिक बहुत ही ज्यादा निर्दयी है और अब तुम सभी को भी किसी की गुलामी करने की कोई जरूरत नहीं, तुम सब पूरी तरीके से आजाद हो। दरअसल लुइस को भी अपनी गलतियां मालूम थी, लेकिन अब ये सारी चीजें उसकी मजबूरी बन चुकी होती हैं। लुइस ने तो आग की मशाल लेकर लेस्टेड का पूरा महल ही जलाना स्टार्ट कर दिया था। वो खुद भी उसके अंदर रहकर मरने के लिए चला जाता है। कुछ देर बाद लेस्टेड वहां पहुंच जाता है और लुइस को बचाकर बाहर लेके आ जाता है। लेस्टेड काफी ज्यादा गुस्सा हो रहा था कि लुइस ने ये सारी चीजें क्यों की, बट अब लुइस ने डिसीजन लिया कि वो किसी भी इंसान का खून पिएगा नहीं। लुइस निकल पड़ता है शहर की गलियों में अपनी बाकी की जिंदगी काटने के लिए। वो तो जिंदा रहने के लिए चूहों को पकड़ता और उनका खून पीता, लेकिन इससे लुइस की बॉडी पहले से काफी कमजोर हो चुकी थी। अब हमें दिखाया गया कि शहर में प्लेग फैल चुका है। बड़ी तादाद में शहर के लोग बीमार पड़ के मारे जा रहे थे। यहाँ लुइस अब एक घर में आता है क्योंकि उसे किसी के रोने की आवाज सुनाई दे रही थी। वो जब अंदर गया तब वहाँ एक लड़की बैठी हुई थी जो अपनी मॉम के सामने बैठकर रो रही होती है, क्योंकि प्लेग जैसी खतरनाक बीमारी होने के कारण लड़की की मदर की मौत हो चुकी थी। लुइस जैसे ही उस लड़की जिसका नाम क्लाउडी होता है उसके पास आया तब क्लाउडी लुइस के गले लग जाती है। लुइस को पता नहीं क्या हुआ, वो खुद को कंट्रोल ही नहीं कर पा रहा था और अब उसने ना चाहते हुए भी क्लाउडी के गले पर काट लिया और उसका खून पीने लगा, जिससे कि क्लाउडी तुरंत ही बेहोश हो जाती है। लेस्टेड भी वहां पहुंच गया था जो लुइस को कहता है कि अब कहाँ गया तुम्हारे उसूल और नियम, तुम तो इंसानों को नहीं खाने वाले थे और यहाँ तुमने एक मासूम लड़की की जान ले ली। लुइस बहुत ही ज्यादा फ्रस्ट्रेटेड और परेशान हो गया था, इसीलिए वो तुरंत ही वहां से भागने लग जाता है। लुइस तो अब एक टनल में आकर रहने लगा था क्योंकि वो अपने आप को माफ ही नहीं कर पा रहा होता कि उसने एक छोटी और मासूम बच्चे की जान ली है। बट कुछ देर बाद लेस्टेड वहां आता है और लुइस को एक मिनट के लिए अपने साथ चलने के लिए कहता है। लेस्टेड ने लुइस को दिखाया कि वो बच्ची जिसका नाम क्लाउडी था वो अभी भी जिंदा है, लेकिन उसकी बॉडी में खून कम होने के कारण वो काफी कमजोर हो चुकी है। बट आखिरकार लुइस को ये सुनकर अच्छा लगता है कि क्लाउडी मरी नहीं है। लेस्टेड कह रहा था मैं चाहता हूँ कि इस लड़की को वैम्पायर बना दिया जाए, बट लुइस ये बिल्कुल भी नहीं चाहता था कि क्लाउडी उसी की तरह जिंदगी जिए, इसीलिए वो इस बात के लिए मना करता रहता है। तभी लेस्टेड बता रहा था कि अगर हमने ऐसा नहीं किया तब ये लड़की मारी जाएगी।
क्योंकि इसकी बॉडी कमजोर पे कमजोर होती जा रही है। और अब बहुत ज्यादा सोचने के बाद लुइस ने भी डिसीजन ले लिया था। लेस्टेड तो अपने बॉडी का थोड़ा सा खून क्लाउडी के मुंह में डाल देता है, जिससे कि क्लाउडी कुछ ही घंटों के अंदर ही एकदम तरोताजा हो गई थी। बट अब वो कोई नॉर्मल इंसान नहीं बल्कि एक वैम्पायर बन चुकी होती है। होश में आने पर लेस्टेड ने क्लाउडी को बताया कि हम दोनों तुम्हारे गॉड फादर हैं जिन्होंने तुम्हारी जान बचाई, और तब से ही क्लाउडी लुइस और लेस्टेड के साथ रहने लगी थी। लुइस को भी क्लाउडी के साथ टाइम स्पेंड करना काफी अच्छा लग रहा था। क्लाउडी भी बिना किसी झिझक के लुइस के साथ रहती और काफी मजे करती। दरअसल लेस्टेड ने क्लाउडी को वैम्पायर बनाने का डिसीजन एक और मकसद से लिया था, क्योंकि वो चाहता था कि क्लाउडी की वजह से लुइस भी उसके साथ रहे और हम सब आगे चलकर एक अच्छी वैम्पायर फैमिली का निर्माण करें। क्लाउडी तो लुइस के साथ ही संदूक में एक साथ सोती और रात होने पर निकल पड़ती लेस्टेड के साथ शिकार करने के लिए। लेस्टेड क्लाउडी को एक बहुत ही अच्छा वैम्पायर बनाना चाहता था जो इंसानों का खून पीता हो। क्लाउडी भी वो सारी टेक्निक्स और फाइटिंग स्किल सीखने लगी थी जो वैम्पायर को आनी चाहिए। धीरे धीरे वो काफी ज्यादा अच्छी होती जा रही थी। अब यहाँ देखते ही देखते कई साल बीत चुके थे। क्लाउडी को भी लुइस और लेस्टेड के साथ रहते हुए पूरे पंद्रह साल बीत जाते हैं। भले ही क्लाउडी एक खतरनाक वैम्पायर में कन्वर्ट हो चुकी थी, लेकिन वो अभी भी एक बच्ची होती है जो एक ब्यूटीफुल लड़की को देखकर कह रही थी कि मुझे भी उसकी तरह बनना है। बट लुइस क्लाउडी को समझाता है कि तुम अब कभी उन जैसी नहीं बन सकती, तुम वैम्पायर में कन्वर्ट हो चुकी हो, यानी कि तुम कभी बड़ी नहीं होगी, तुम्हारी बॉडी वैसी की वैसी ही रहेगी। क्लाउडी तो इस बात से बहुत ही ज्यादा परेशान हो जाती है, इसीलिए उसने घर आकर एकदम फ्रस्ट्रेशन में अपने बाल काटना स्टार्ट कर दिया था। लेकिन ताज्जुब की बात यह होती है कि थोड़ी देर बाद ही क्लाउडी के बाल वापस आ जाते हैं। क्लाउडी अपने साथ हो रही इन सारी चीजों का जिम्मेदार सिर्फ और सिर्फ लेस्टेड को मानती थी, इसीलिए वो लेस्टेड के पास जाकर गुस्सा होने लगती है और कहती है कि तुम मुझे ठीक कर दो। क्लाउडी ने तो लेस्टेड के चेहरे पर चाकू से वार भी कर दिया था, लेकिन लेस्टेड के गाल पर लगे घाव अपने आप ही हील हो जाते हैं। और अब लेस्टेड खड़ा हो गया और क्लाउडी का गला पकड़ के उसे कहने लगा कि तुम चाहे कुछ भी कर लो, तुम अब नॉर्मल इंसान नहीं बन सकती। क्लाउडी बहुत ही ज्यादा नाराज होकर बालकनी में चली जाती है। लुइस क्लाउडी के पास चला जाता है उसे सब कुछ बताने के लिए। लुइस ने क्लाउडी से कन्फेस किया कि कुछ समय पहले मैंने ही तुम्हें काट कर मार दिया था, तुम एकदम मौत के कगार पर थी, तब जाकर लेस्टेड ने ही तुम्हारी मदद की और अपने बॉडी का खून पिलाकर तुम्हें वैम्पायर में कन्वर्ट कर दिया। लेस्टेड अगर नहीं होता तो तुम जिंदा भी नहीं होती। जब क्लाउडी को ये सारी बातें पता चली तब वो लुइस और लेस्टेड दोनों से ही नफरत करने लग गई थी। वो तो गुस्सा होकर वहां से तुरंत ही भाग जाती है। इन सारी बातों से लुइस अब काफी डिप्रेशन में चला गया था, क्योंकि भले ही क्लाउडी जिंदा है लेकिन अभी क्लाउडी की जो भी कंडीशंस है उसका पूरा जिम्मेदार लुइस ही है।
लुइस तो एक कमरे में जाकर बहुत ही ज्यादा सोच में पड़ जाता है, पर तभी क्लाउडी पीछे से आकर लुइस को पकड़ कर कहती है कि मैं तुम्हारे बिना नहीं रह सकती, भले ही तुम लोगों ने मुझे वैम्पायर बना दिया, बट लुइस ने शुरुआत से ही क्लाउडी का ख्याल एक मॉम एंड डैड की तरह रखा होता है। क्लाउडी ने लुइस से कहा कि मैं तुम्हारे साथ ही रहना चाहती हूँ, इसीलिए हमें लेस्टेड को छोड़कर यहाँ से कहीं दूर चले जाना चाहिए। बट लुइस कह रहा था कि शायद लेस्टेड हमें कहीं जाने नहीं देगा। तभी क्लाउडी कहती है कि मेरे पास एक अच्छा प्लान है। क्लाउडी तुरंत ही लेस्टेड के पास चली गई थी जो पियानो बजा रहा था। क्लाउडी तो लेस्टेड के गले लगकर कहती है कि मुझसे जो भी चीजें हुई हैं आप मुझे माफ कर देना, आप मेरे गॉड फादर हो जिन्होंने मेरी जान बचाई, और अब मैं आप लुइस तीनों साथ में मिलकर रहेंगे। क्लाउडी लेस्टेड से कहती है कि मैं आपके लिए एक अच्छा प्रेजेंट लेकर आई हूँ। लेस्टेड भी क्लाउडी के साथ देखने के लिए चला गया था। दरअसल क्लाउडी ने दो जुड़वा बच्चों को पकड़ा होता है जिनका खून पीकर लेस्टेड अपनी भूख मिटा सकता था। लेस्टेड भी ये सारी चीजें देखकर क्लाउडी से काफी ज्यादा खुश हो जाता है और अब लेस्टेड डायरेक्टली जाकर उन जुड़वा बच्चों में से एक का खून पीने लग गया था। खून पीते ही अचानक लेस्टेड को कमजोरी होना स्टार्ट हो जाती है। तब जाकर रिवील हुआ कि वो दोनों बच्चे जिसे कि क्लाउडी ने पकड़ कर लाया था वो पूरी तरीके से मर चुके होते हैं और अगर कोई भी वैम्पायर मरे हुए लोगों का खून पी ले तब वो भी कमजोर हो जाते थे। लेस्टेड भी इस बात को समझ नहीं पाया कि वो बच्चे मरे हैं, क्योंकि क्लाउडी ने मरने से पहले उन बच्चों के बॉडी में एक लिक्विड डाल दिया था जिससे कि उनका खून गर्म ही रहेगा और अब इतना ज्यादा कमजोर होने के कारण लेस्टेड कुछ भी नहीं कर पा रहा था। क्लाउडी ने तुरंत ही इस मौके का फायदा उठाकर एक चाकू की मदद से लेस्टेड का गला ही काट दिया। उसने लुइस को ये सारी बातें बता दी थी, इसीलिए अब वो दोनों लेस्टेड की डेड बॉडी को लेकर उसे फेंकने के लिए कहीं दूर जा रहे थे। कुछ देर में ही वो एक लेक के पास पहुंच जाते हैं जहां बहुत सारे मगरमच्छ रहते थे। लुइस ने तो तुरंत ही लेस्टेड की बॉडी को पानी के अंदर फेंक दिया और अब तालाब में रहने वाले मगरमच्छ लेस्टेड को पकड़ के पानी के अंदर लेकर चले जाते हैं। यानी कि अब लुइस और क्लाउडी दोनों पूरी तरीके से आजाद थे। लुइस ने डिसाइड किया कि वो क्लाउडी के साथ नाव में बैठकर यूरोप चला जाएगा, जिससे कि वो अपने ही जैसे और भी ज्यादा वैम्पायर्स को ढूंढकर फैमिली बनाए। लुइस और क्लाउडी तो तैयारी करने लग जाते हैं इस जगह को हमेशा हमेशा के लिए छोड़ने के लिए। अब जिस रात लुइस और क्लाउडी यूरोप जाने के लिए निकल रहे थे, तभी अचानक वहां पर लेस्टेड आ जाता है, जिसकी हालत बहुत ही ज्यादा खराब थी। साथ ही साथ लेस्टेड लुइस और क्लाउडी पर गुस्सा था क्योंकि उन लोगों ने उसे जान से मारने की कोशिश की, लेकिन उन दोनों ने जिस तालाब में मगरमच्छ के सामने लेस्टेड को फेंका था, लेस्टेड उसी मगरमच्छ का खून पीकर आज जिंदा है। ये सारा काम क्लाउडी का था, इसीलिए लेस्टेड क्लाउडी को जान से मारने के लिए उसके पीछे जाने लगा। लुइस क्लाउडी को बचाने की पूरी कोशिश करता है। लुइस ने लेस्टेड को सबसे पहले दूर फेंका और उसके ऊपर पूरा आग लगा दिया। लेस्टेड तो वहीं पूरा जलकर मरने लगता है। धीरे धीरे आग पूरे घर के अंदर फैल चुकी थी। लुइस और क्लाउडी तो वहां से भागते हुए नाव के अंदर पहुंच जाते हैं जो यूरोप की तरफ निकलने वाली थी, और अब वो दोनों निकल पड़े थे इस शहर को हमेशा हमेशा के लिए छोड़कर यूरोप की तरफ। लुइस का प्लान था कि वो यूरोप में जाकर अपने ही जैसे वैम्पायर प्रजाति के लोगों को ढूंढेगा, जिससे कि उसके मन में वैम्पायर से रिलेटेड जो सारे सवाल हैं उनके जवाब मिल सके। कुछ ही दिनों के अंदर लुइस क्लाउडी को लेकर यूरोप में पहुंच भी जाता है, पर उसे अभी तक अपने रास्ते में कोई भी वैम्पायर दिखाई नहीं दिया था। वो दोनों तो अब यूरोप में ही अपना एक घर बनाकर वहीं रहने लगे थे। धीरे धीरे टाइम बीतता चला जाता है और वो वहीं के सिटीजन बन गए। अब एक रात अचानक लुइस का सामना एक वैम्पायर से होता है जिसका नाम आर्मेड था। आर्मेड को अंदाजा लग चुका होता है कि लुइस भी एक वैम्पायर है, इसीलिए आर्मेड ने लुइस को एक इनविटेशन कार्ड दिया जो कि पास ही वाले हॉल में होने वाली है। वो लुइस से कह रहा था कि तुम जरूर आना। और अब लुइस क्लाउडी को लेकर उस हॉल के अंदर चला जाता है जहां पर प्ले हो रहा था। ताज्जुब की बात थी कि प्ले करने वाले जितने भी लोग थे वो वैम्पायर होते हैं और ये सारे वैम्पायर्स लोगों के बीच में घुल मिलकर रहा करते थे, जिससे कि आम लोगों को कोई शक ना हो कि ये वैम्पायर्स हैं। लुइस और क्लाउडी प्ले को काफी एंजॉय कर रहे थे और जब प्ले खत्म हुआ तब वो उस सेक्शन में आ जाते हैं जहां सारे वैम्पायर्स रहते थे। लुइस तो अब आर्मिट से मिलकर पूछने लगा था कि आखिर हम वैम्पायर्स का राज क्या है, हम इतने सालों तक जिंदा कैसे रह सकते हैं। तब जाकर आर्मिट बताता है कि मेरी उम्र 400 साल है और मैं उन वैम्पायर्स में से हूँ जो सबसे पहले पृथ्वी पर आए थे, लेकिन आज तक मैंने गॉड और डेविल का जिक्र भी अपने सामने नहीं किया, क्योंकि ये सारी चीजें तो होती ही नहीं। अगर होती तो इतने सालों में मुझे जरूर पता चल जाता। आर्मिड ये भी कह रहा था कि हमारी शक्तियां जो हमें मिली हैं ये ना तो वरदान है और ना ही अभिशाप, हम तो एक अनोखी कैटेगरी के लोग हैं जिन्हें अलग हमारा खून बनाता है। अब ये सारी बातें करने के बाद लुइस और क्लाउडी वहां से जाने लगे थे। तभी एक सीनियर वैम्पायर जिसका नाम सैन डियागो होता है, उसने लुइस और क्लाउडी के मन को थोड़ा सा पढ़ लिया था, क्योंकि सैन डियागो के पास किसी के भी मन को पढ़ने की क्षमता मौजूद थी, जिसकी मदद से सैन डियागो को पता चल गया था कि लुइस और क्लाउडी ने मिलकर लेस्टिड को मार दिया है और अगर कोई वैम्पायर अपने पेरेंट वैम्पायर को मारेगा तो ये बहुत ही बड़ा अपराध होता था। हालांकि उस समय सैन डियागो ने कुछ नहीं किया, जिसकी वजह से लुइस और क्लाउडी वहां से चले जाते हैं। अब घर पे पहुंचने के बाद क्लाउडी लुइस से कह रही थी कि मुझे पता है कि तुम बाकी वैम्पायर्स जैसे नहीं हो, तुम्हारे अंदर अभी भी इंसानों जैसी सोच है, इसीलिए तुम बाकी इंसानों को चोट नहीं पहुंचाते हो। बट अब क्लाउडी को आइडिया था कि लुइस आर्मेड के साथ रहकर अपनी जिंदगी गुजारना चाहता है, क्योंकि उसे वैम्पायर्स के बारे में और भी जानकारियां इकट्ठा करनी थी। लेकिन अगर क्लाउडी जब तक लुइस के साथ रहेगी तब वो उसके बंधनों से आजाद नहीं होगा। लुइस क्लाउडी को एक जिम्मेदारी समझता था जिसे कि वो अंत तक निभाएगा, बट क्लाउडी चाहती थी कि लुइस इस बंधन से आजाद होकर अपनी जिंदगी जिए। अब यहाँ लुइस आर्मिड के पास आकर पूछने लगा था कि तुम क्या कहना चाहते हो। तब जाकर आर्मिड ने बताया कि तुम्हारी और क्लाउडी की जान खतरे में है, क्योंकि तुम दोनों को जिस वैम्पायर यानी कि लेस्टिड ने वैम्पायर फैमिली में शामिल किया, तुमने तो उसे ही जान से मार दिया था और ये सरासर एक बहुत ही बड़ा गुनाह है। बाकी वैम्पायर्स तुम्हें मारने की जल्द से जल्द कोशिश करेंगे। लुइस कह रहा था कि अगर ऐसी बात है तो मैं और क्लाउडी यहाँ से दूर चले जाते हैं, बट आर्मिड बताता है कि अब काफी ज्यादा देर हो चुकी है, तुम कहीं भी चले जाओ तुम दोनों बचने नहीं वाले। लुइस जब घर पर आता है तब उसने क्लाउडी के साइड में एक औरत को खड़ा हुआ देखा था, क्लाउडी बताती है कि मैंने इस लेडी को काट लिया है और अब ये मरने वाली है, तो प्लीज तुम इसे अपना खून देकर इसे भी वैम्पायर में कन्वर्ट कर दो, जिससे कि लुइस क्लाउडी की जिम्मेदारियों से आजाद होकर इस औरत के साथ रह सकता था। लेकिन लुइस ये काम करने से मना करता रहता है क्योंकि वो इस तरीके से और किसी की भी जिंदगी खराब नहीं कर सकता था। बट क्लाउडी ने बहुत ज्यादा रिक्वेस्ट किया कि तुम्हें ऐसा करना ही होगा, जिसकी वजह से तुम मेरी जिम्मेदारी से आजाद होकर अपनी जिंदगी जी पाओगे। अब अंत में जाकर लुइस को एक डिसीजन लेना पड़ा और अब वो उस लेडी के बॉडी में अपना ब्लड डाल देता है, जिससे कि वो भी वैम्पायर में कन्वर्ट हो चुकी थी। लुइस ने प्लान बनाया था कि अब ज्यादा देरी ना करते हुए वो क्लाउडी और उस औरत को लेकर यहाँ से चला जाएगा, बट अब काफी ज्यादा देर हो जाती है। वहाँ पर बहुत सारे वैम्पायर्स की टीम आ चुकी थी जिन्होंने लुइस, क्लाउडी और उस लेडी को पकड़कर अपने साथ लेकर चले गए। लुइस ने मिलकर लेस्टेट का कत्ल किया था, इसीलिए सजा के तौर पर वैम्पायर्स ने लुइस को ताबूत में बंद करके हजारों सालों तक पड़े रहने के लिए कैद कर दिया। वहीं दूसरी तरफ क्लाउडी और उस वैम्पायर वाली लेडी को एक कुएं में बंद कर दिया जाता है, जो कि जानलेवा कुआं था, क्योंकि कुएं के ऊपर वाला हिस्सा खुला रहता और सुबह होने पर सारी रोशनी उसके अंदर पड़ती। यानी कि क्लाउडी और उस वैम्पायर वाली औरत के पास बहुत ही कम समय बचा है, क्योंकि अगर सूर्य की रोशनी उन दोनों के ऊपर पड़ी तब दोनों ही मारे जाएंगे। और अब कुछ ही घंटों में सूर्य की किरणें कुएं के अंदर आने लगी थी, जिससे कि क्लाउडी और वो वैम्पायर लेडी की बॉडी एकदम पत्थर की बनने लगती है। आर्मेट को जब ये बात पता चली तब वो तुरंत ही संदूक को तोड़कर लुइस को आजाद कर देता है। लुइस और आर्मेट साथ में भागे चले आए थे क्लाउडी और उस वैम्पायर लेडी को बचाने के लिए, लेकिन तब तक बहुत ज्यादा देर हो चुकी थी। सूर्य की किरणें उन दोनों की बॉडी पर पड़ने के कारण क्लाउडी और उस वैम्पायर लेडी की पूरी बॉडी राख में कन्वर्ट हो जाती है। लुइस जो क्लाउडी को अपनी बेटी से भी ऊपर मानता था, उसके सामने उसकी लाश पड़ी होती है। लुइस के मन में बड़ी तेजी से बदले की भावना जागने लगी थी और अब वो किसी भी वैम्पायर्स को छोड़ने नहीं वाला था। लुइस अब तुरंत ही उस जगह पर आ जाता है जहां सारे वैम्पायर्स ताबूत में सो रहे होते हैं। उसने तो देखते ही देखते उस पूरी जगह पर आग लगाना स्टार्ट कर दिया था, जिससे कि वैम्पायर्स अपने ताबूत के अंदर ही जलकर मर जाएं। देखते ही देखते वो सारे वैम्पायर्स की जान चली गई थी। लुइस भी उस जगह से बाहर निकलता है, पर अब सूर्य की रोशनी चारों तरफ फैलने की वजह से लुइस जलने लगा था। पर सही समय पे वहाँ आर्मेड आकर लुइस को बचा के लेके चला जाता है। अब यहाँ आर्मेड लुइस से कह रहा होता है कि हम दोनों साथ मिल जाते हैं और काम करते हैं, लेकिन लुइस ने आर्मेड का ऑफर रिजेक्ट कर दिया और कहा कि मैं यहाँ से जा रहा हूँ, क्योंकि लुइस को साफ साफ पता था कि आर्मेड चाहता तो क्लाउडी की जान बचा सकता था, लेकिन उसे पता था कि जब तक क्लाउडी लुइस के पास रहेगी तब तक लुइस उसे ज्वाइन नहीं करेगा। इसीलिए अब लुइस आर्मेड को वहीं छोड़कर दूर चला जाता है। लुइस अब अपनी जिंदगी एक नॉर्मल इंसानों की तरह काटने लगा। लुइस किसी भी मासूम इंसान का खून नहीं पीता, बल्कि वो तो जानवरों का ही खून पीकर जिंदा रहता। लेकिन आज तक लुइस क्लाउडी को भुला नहीं पाया होता।
अब कई सालों बाद लुइस वापस अपने उसी जगह पर आता है जहां पर वो क्लाउडी और लेस्टिड रहा करते थे। अंदर जाने के बाद लुइस ने देखा कि लेस्टिड तो अभी भी जिंदा है, लेकिन उसकी हालत बहुत ही ज्यादा कमजोर है। वो तो चूहों का खून पीकर जिंदा रहता था। लेस्टिड डर जाता है कि कहीं लुइस उसे जान से मारने तो नहीं आया। तब जाकर लुइस ने जवाब दिया कि ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। लेस्टिड लुइस को कहता है कि हमें एक बार फिर से मिल जाना चाहिए और आगे की जिंदगी गुजारनी चाहिए। पर अब लुइस ने अपना मन बना लिया था कि वो किसी के साथ काम नहीं करेगा और अब वो लेस्टिड को उसी हालत में छोड़कर वहां से चला गया था। अब ये सारी चीजें प्रेजेंट टाइम में आ जाती हैं जब लुइस डैनियल नाम के रिपोर्टर को सारे इंटरव्यू दे रहा था। लुइस कहता है कि अगर तुम्हें मेरी कहानी छापनी है या कुछ भी करनी है तो तुम कर सकते हो। बट लुइस की ये कहानी सुनने के बाद डैनियल को भी मन करने लगा था कि वो भी वैम्पायर बने। इसीलिए डैनियल लुइस से रिक्वेस्ट करता है कि उसे भी वैम्पायर बना दिया जाए, क्योंकि वो भी वैम्पायर की तरह अमर बनना चाहता था। लेकिन लुइस गुस्से में होकर कहता है कि अमर होना कोई वरदान नहीं बल्कि अभिशाप से भी बदतर है और तुम्हें कभी भी वैम्पायर नहीं बनना चाहिए। जिसके बाद लुइस तुरंत ही वहां से गायब हो गया था। डैनियल तो अब डर के मारे जल्द से जल्द अपनी कार पकड़ के जाता रहता है। तभी अचानक कार के पीछे से उसे किसी ने खींचा और उसके गले पर काटने लगा। ये और कोई नहीं बल्कि लेस्टिड ही होता है जिसने डैनियल का खून पी लिया था। अब लेस्टिड यहाँ पर डैनियल को दो चॉइसेस देता है, पहला कि वो तड़प तड़प कर मर जाए और दूसरा कि वो उसी की तरह एक वैम्पायर बन जाए। और ये सेम ऑफर लेस्टिड ने कई साल पहले लुइस को भी दिया था। डैनियल उसके सवालों का जवाब नहीं देता और फिर लेस्टिड हंसते हंसते हुए आगे चला जाता है। इसी डरावनी एंडिंग के साथ ये कहानी यहीं खत्म हो चुकी थी। सो व्यूअर्स, आपको ये स्टोरी कैसी लगी कमेंट सेक्शन में बताना भूलना मत। और अगर आपको मेरा एक्सप्लेनेशन एक परसेंट भी अच्छा लगा होगा ना तो वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर जरूर कर देना। मिलते हैं इसी तरीके की मजेदार वीडियोज में, तब तक के लिए बाय बाय।